हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर amit maheshwari आप सभी का स्वागत करता हूं आज की इस इंफॉर्मेटिव ट्रेनिंग वीडियो में। दोस्तों, आप में से बहुत सारे लोगों ने सुना होगा, an idea can change your life. एक आइडिया आपके जीवन में बहुत बड़ा परिवर्तन करने की शक्ति रखता है, बशर्ते हमें अपने आइडिया पर पूरा विश्वास हो, पूरी लगन, मेहनत और ईमानदारी के साथ हम अपने आइडिया पर काम करें। जैसे जैसे इकोनॉमी का डेवलपमेंट होता जा रहा है, लोग हार्ड वर्क की जगह स्मार्ट वर्क पर फोकस कर रहे हैं। और अगर आप अपने किसी भी business या प्रोफेशन में हार्ड वर्क की जगह स्मार्ट वर्क को इंप्लीमेंट करेंगे तो आपके ग्रोथ की संभावनाएं बहुत अधिक बढ़ जाएंगी। फ्रेंड्स, आज मैं लेके आया हूं आपके लिए एक ऐसी Case study जहां पर एक कंपनी के साधारण एम्प्लॉय ने हार्ड वर्क को फोकस करने के बजाय जब स्मार्ट वर्क पर फोकस करना किया तो उसने अपने जीवन में बहुत बड़ा परिवर्तन कर दिया। HCL कंपनी का एक साधारण कर्मचारी जो एक कंपनी में एक सिस्टम एनालाइजर के रूप में यूएस में काम करता था, उसे विश्वास था कि यदि वह अपने सपने को साकार करना चाहता है और पूरी शिद्दत से उसके साथ काम करता है तो एक दिन वो बहुत अधिक सफलता हासिल कर सकता है। और इसी सपने को अपने मन में संजोए हुए वो व्यक्ति यूएस की नौकरी को छोड़कर हिंदुस्तान में आ गया और उसने अपने सपने पर काम करना शुरू कर दिया। शुरुआती दौर में अपने सपने को पूरा करने के लिए जब उस व्यक्ति ने दूसरे लोगों को अपने सपने के बारे में बताया तो लोग उसकी मदद करने के लिए तैयार नहीं थे, लेकिन उसके मन में एक दृढ़ विश्वास था कि मुझे वो हासिल करना है जिसके बारे में मैंने सपना संजोया है। फ्रेंड्स, अगर लाइफ में आप कामयाब होना चाहते हैं तो इन दो बातों का अनुकरण अपने जीवन में अवश्य करें। अगर आपके पास एक पर्पसफुल business प्रोजेक्ट है तो उसके कामयाब होने के चांसेस कई गुना बढ़ जाते हैं। And the second most important thing, ask yourself what is the social responsibility of your business. Friends, Bharat में कंप्यूटर क्रांति आने के बाद online business का चलन तेजी से बढ़ता जा रहा है। ऐसे में बहुत सारे मैन्युफैक्चरर, ट्रेडर, होलसेलर, सप्लायर अपने प्रोडक्ट्स को ऑनलाइन बेचने की होड़ में लगे हुए हैं। जैसे जैसे इकोनॉमी का डेवलपमेंट होता गया, लोग हार्ड वर्क से स्मार्ट वर्क की तरफ कन्वर्ट होते जा रहे हैं। ऐसे में Dinesh Agarwal के मन में एक विचार कौंधा और उस विचार पर जब उन्होंने काम करना शुरू किया तो एक ऐसा बेहतरीन business निकल के सामने आया जिसको जानकर आप लोग आश्चर्यचकित हो जाएंगे। Dinesh Agarwal ने जब Indian Economy में देखा कि बहुत सारे लोग online business की तरफ अपना रुख कर रहे हैं, तो ऐसे में Dinesh Agarwal के मन में एक विचार आया कि क्यों ना एक ऐसा प्लेटफॉर्म बनाया जाए जहां बहुत सारे buyer, manufacturer, wholesaler, supplier, retailer, importer और एक्सपोर्टर को एक ही छत के नीचे लाकर खड़ा कर दिया जाए ताकि कोई भी बायर यदि प्रोडक्ट को सर्च करता है तो उसको प्रोडक्ट खरीदने में कोई परेशानी ना हो। और उन्होंने HCL कंपनी में सिस्टम एनालाइजर की नौकरी को छोड़कर भारत में आने का फैसला किया, लेकिन अपने मन में एक जोश, जज्बा और जुनून लेकर Dinesh Agarwal ने अपना करियर शुरू किया। नौकरी छोड़ने के बाद जो प्रारंभिक दिन थे वो बहुत कठिनाई के थे। जैसे तैसे करके उन्होंने चालीस हजार रुपए का इंतजाम किया और अपने लिए एक कंप्यूटर खरीदा। अपने कंप्यूटर पर उन्होंने एक website बनाई और उस website पर बहुत सारे बायर को लिस्ट करना शुरू किया। और एक दिन प्रगति मैदान में ट्रेड फेयर के exhibition में पार्टिसिपेट करते वक्त उन्हें एहसास हुआ कि आज बहुत सारे बायर लगातार उनके पोर्टल से जुड़ते जा रहे हैं। Dinesh Agarwal हमेशा अपने आप से एक सवाल किया करते थे कि is there any possibility of growth as a industrialist in IT industry, और उनका जवाब था यस। Dinesh Agarwal यह मानते थे कि know your ability, work on your dream and always believe yes I can do this. और इस विश्वास के साथ आज IndiaMart भारत का सबसे बड़ा B2B पोर्टल बन गया है। Started career with one computer and very soon they achieved seven lakh listed members and more than five million buyer across the globe. और उन्नीस सौ अट्ठानवे में Dinesh Agarwal ने मुंबई में अपने दूसरे ऑफिस सेटअप की स्थापना की, जहां पर एक हज़ार क्लाइंट और लगभग सौ से अधिक कर्मचारी काम किया करते थे। और फिर नाइन इलेवन टू थाउजेंड वन में यूएस में टेरर अटैक हुआ और टेरर अटैक होने के बावजूद भी वो अपनी हिम्मत और लगन के साथ डटे रहे, जबकि उनका काम केवल चालीस प्रतिशत रह गया। लेकिन अपने अंदर आत्मविश्वास के साथ उन्होंने कभी भी हार नहीं मानी। और वो वक्त आया जब दो हज़ार सात में Dinesh Agarwal ने नोएडा में सात करोड़ का ऑफिस सेटअप बनाया। उसके बाद बेशुमार सफलता मिलती गई। सन दो हज़ार चौदह में Dinesh Agarwal ने पूरे भारतवर्ष में पचास से अधिक ऑफिस और ढाई हजार से अधिक कर्मचारियों के साथ एक बहुत बड़ा एम्पायर खड़ा कर दिया और दो हज़ार चौदह में उस कंपनी के टर्नओवर दो सौ करोड़ रुपए हो गई। और फिर दो हज़ार पंद्रह में Dinesh Agarwal जी की यह कंपनी तीन सौ पैंसठ करोड़ रुपीस का टर्नओवर पार कर चुकी। HCL कंपनी के कर्मचारी से लेकर और IndiaMart के सीईओ एंड फाउंडर डायरेक्टर बनने तक का जो सफर था, उसके बारे में जब Dinesh Agarwal से पूछा गया कि आपकी सफलता के राज क्या हैं, तो उन्होंने बताया कि हमेशा अपने सपनों पर काम करें, अपने सपनों में रंग भरें, अपने सपनों को पूरा करने के लिए पूरा जोश, जज्बा, जुनून और ताकत के साथ हमेशा उन पर विश्वास करें। जो सफलता आप अपने जीवन में हासिल करना चाहते हैं वो केवल आप तभी हासिल कर सकते हैं जब उस सफलता में दूसरों का फायदा हो। So always don't think what the nation can give you, just think on what you can do for nation. So if you really want to grow your business, list your company on IndiaMart, you will get large number of buyer and supplier. और अगर आप जीवन में बहुत अधिक कामयाबी हासिल करना चाहते हैं तो हमेशा अपने ऊपर निवेश करें, अपनी नॉलेज को डेवलप करें, अपनी स्किल को डेवलप करें। Business ट्रेनिंग प्रोग्राम के माध्यम से अपने आप को निरंतर आगे बढ़ाने के लिए प्रेरित करें। आने वाला कोई भी इंफॉर्मेटिव ट्रेनिंग वीडियो मिस ना हो, इसके लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को जरूर क्लिक करें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। अगली इंफॉर्मेटिव ट्रेनिंग वीडियो में हम बात करेंगे कि वो कौन-कौन सी ऐसी प्रॉब्लम्स थी, वो कौन-कौन से ऐसे वीक पॉइंट्स थे और वो कौन-कौन सी ऐसी पॉसिबिलिटीज थी जिन पर नोकिया ने ध्यान नहीं दिया और उनका business धराशायी हो गया। पूरे भारतवर्ष से हमें बहुत बेहतरीन रिस्पांस मिल रहा है और entrepreneurs, professionals and students live training program attend करने पूरे भारतवर्ष से आ रहे हैं। बहुत सारे लोग किसी कारण से लाइव ट्रेनिंग प्रोग्राम में नहीं आ सकते, उन लोगों की रिकमेंडेशन पर, उन लोगों की रिक्वायरमेंट पर हम लोगों ने अपने लाइव ट्रेनिंग प्रोग्राम को ऑनलाइन क्लासेस के रूप में कन्वर्ट किया है। आप भी online right time training program अपने घर बैठकर देख सकते हैं।